सुप्रभातम। कक्षा नवम, विषय संस्कृत व्याकरण, पाठ संधि, स्वर संधि, तिथि तीन पाँच दो हजार बीस, दिन सोमवार। मैं आचार्य सत्यप्रकाश झा। संधि पढ़ना है। अब संधि का अर्थ होता है जोड़ना, मिलन, एक दूसरे से मिलना। तो यहाँ संधि की परिभाषा है कि जब दो स्वर या व्यंजन आपस में परस्पर मिलते हैं तब उनमें जो परिवर्तन होता है तो वह संधि है। अब यहाँ पर दो वर्ण मिलते हैं तो वह संधि। तो संधि तीन प्रकार के होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। तो हम लोगों को यहाँ स्वर संधि के बारे में पढ़ना है। स्वर संधि को अच संधि भी कहा जाता है, इसीलिए अच का अर्थ हुआ स्वर। अब स्वर वर्ण कितने हैं? तो स्वर वर्ण बारह हैं। उनको हमको देखना है, जो हमें किसी भी प्रकार से संधि पहचानने में कठिनाई का सामना नहीं करना पड़े, जो यह वर्ण स्वर संधि है या व्यंजन है या विसर्ग है। तो स्वर वर्ण है अ, आ, हर्षई, दीर्घई, हर्ष उ, दीर्घ उ, री, ली, ए, ऐ, ओ, औ। यह जो बारह द्वादश वर्णानाम स्वर संधि, बारह वर्ण है वह स्वर संधि। तब स्वर संधि है क्या? वह तो वर्ण है, अब वह है क्या? तो उनकी परिभाषा है कि दो स्वरों के पास पास आने पर जो रूपांतरण होता है उसे स्वर संधि कहा जाता है। तो जब दो वर्ण परस्पर आपस में मिलेंगे तो उनमें कुछ परिवर्तन होगा, तो वह कौन सा वर्ण? सिर्फ स्वर वर्ण। जब दो स्वर वर्ण आपस में मिलेंगे तो उसमें जो परिवर्तन होगा तो वह स्वर स्वर संधि होगा। अब स्वर संधि यह पांच प्रकार के हैं। प्रथम है दीर्घ संधि, द्वितीय है गुण संधि, तृतीय है वृद्धि संधि, चतुर्थ है यण संधि, पंचम है अयादि संधि। तो दीर्घ संधि, दीर्घ संधि की परिभाषा है महावैयाकरण पाणिनि जी के द्वारा अष्टाध्यायी में परिभाषा है जे अकः सवर्णे दीर्घ, अकः सवर्णे दीर्घ, अर्थात अक प्रत्याहार, जो वर्ण है अ, हर्ष ई, हर्ष उ, री, इन्हीं के साथ जो सवर्णे अर्थात समान वर्ण आता हो तो वह दीर्घ संधि कहलाता है। अतः अक प्रत्याहार के साथ जो समान वर्ण आता हो तो वह दीर्घ संधि कहलाता है। तब इनके जैसे कुछ नियम है, जैसे अ प्लस अ तो आ होगा, और जोड़ को घन कहा जाता है। आ जोड़ अ बराबर आ हुआ, आ जोड़ आ बराबर आ, हर्ष ई प्लस हर्ष ई दीर्घ ई, हर्ष ई प्लस दीर्घ ई दीर्घ ई दीर्घ ई प्लस हर्ष ई तो दीर्घ ई, उ प्लस उ उ दीर्घ उ, दीर्घ उ प्लस दीर्घ उ, दीर्घ उ। इसी प्रकार क्रमशः वर्ण की जो है परस्पर वर्ण का संयोग चलता रहेगा। अब जैसे है उदाहरण, भावार्थ तो भाव जोड़ अर्थ, पुस्तकालय पुस्तक जोड़ आलय, विद्यार्थी विद्या जोड़ अर्थी, कविंद्र कवि जोड़ इंद्र, गिरीश गिरी जोड़ ईश, अनुदित अनुजोड़ उदित, लघुर्मी लघु जोड़ उर्मी, पितृन पितृ जोड़ ऋण। अब यहाँ हमको देख, देखना है जो बनता है कैसे, बनाने का नियम भी देखना है। यहाँ भावार्थ सब है, शब्द है, तो भावार्थ का संधि विच्छेद हुआ भाव जोड़ अर्थ। जैसे यहाँ पर भ है जोड़ आ प्लस व जोड़ अ बराबर क्या हो गया, वा, वा भावार्थ तो आ हो गया। इधर भी व है और इधर भी अ है, तो अ प्लस अ बराबर आ। तब यहाँ जो है भ जोड़ आ जोड़ व जोड़ आ जोड़ थ जोड़ अर बराबर भावार्थ बना। तो इन्हीं शब्दों से इनकी पुष्टि होती है भावार्थ की, इन्हीं वर्णों से। अब इसमें इसी तरह और भी रूप बनेंगे। अब आपको गृह कार्य के अंतर्गत है जो संधि की परिभाषा याद करें तथा लिखें, स्वर वर्ण को याद करें तथा लिखें। तृतीय प्रश्न है स्वर संधि को याद करें तथा लिखे। चतुर्थ प्रश्न है दीर्घ संधि की परिभाषा उदाहरण के साथ याद करें तथा लिखे। और पंचम प्रश्न है दीर्घ संधि के पचास शब्द बनाएं। आप लोग व्याकरण की पुस्तक आपके पास है ही, पिछले कक्षा में भी था और अभी भी, क्योंकि व्याकरण की पुस्तक नहीं बदलती है, जो पंचम क्लास से प्रारंभ होता है तो ट्वेल्व क्लास तक चलता है। तो उसी के लिए व्याकरण आपके पास है ही। आप स्वर आप दीर्घ संधि के पचास शब्द खोजेंगे उनमें से और गृह कार्य के अंतर्गत बनाएंगे, क्योंकि विद्यालय खुलने पर मैं आपसे कक्षा में कभी भी मौखिक प्रश्न पूछ सकता हूँ। यदि आप जवाब नहीं दे सकते हैं तो दंड के भागी बनेंगे। इसीलिए मेरी मेरे तरफ से आप लोगों को अनुरोध है जो आप मेरे द्वारा जितना भी विषयान विषय के रूप दिया जा रहा है उसको आप पूरा करें। शेष शुभ, आपका दिन मंगलमय हो। अब अगले दिन में फिर मिलेंगे।